इस वीडियो में मैंने बहुत ही बढ़िया short cut trick है वो डिस्कस करी है और बहुत ज़्यादा इसके क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में और एग्जाम में आते हैं। By what percent in area will increase, चाहे वो ट्रायंगल का केस हो, चाहे सर्कल का केस हो, चाहे रेक्टेंगल का केस हो। चलिए सबसे पहले ना मैं ट्रिक से पहले आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ लॉन्ग मेथड क्या होता है। ओके, चलिए क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, क्वेश्चन के थ्रू पता लगे। एक क्वेश्चन दे रखा है कि भी किसी भी ट्रायंगल की साइड अगर 20% इंक्रीज कर दे। आप बोलो सर कौन सी ट्रायंगल है? इस केस में ट्रायंगल चाहे स्केलिन हो या ट्रायंगल इक्विलेटरल ट्रायंगल हो या हो आपकी आइसोसेलेस, ये सब में काम करेगा, ऐसा नहीं है कि ये काम नहीं करेगा। तो इस केस में मैं इक्विलेटरल ट्रायंगल ले लेता हूं आपको समझाने के हिसाब से, ठीक है। करने क्या वाला हूं, कहते हैं अगर ईच साइड 20% इंक्रीज होती है by what percent new area will increase. दो मेथड है, एक लॉन्ग मेथड है, एक शॉर्टकट है। देखिए शॉर्टकट का तभी फायदा है जब आपको लॉन्ग मेथड समझ में आए, तो लॉन्ग मेथड पहले समझा देता हूं, शॉर्टकट तो बिल्कुल दो सेकंड में आपको आंसर मिल जाएगा। चलिए लॉन्ग की बात करते हैं। ऐसे क्वेश्चन में ना ये कहता है कि भैया ट्रायंगल पहले मैं ले लेता हूं कि भाई ओल्ड ट्रायंगल और यहां पे इक्विलेटरल ट्रायंगल ले लेता हूं, जिससे कि आपको समझाने में दिक्कत ना हो। इक्विलेटरल का मतलब है कि ये मान लीजिए इसकी जो साइड है ना वो हंड्रेड हंड्रेड ले लेता हूं, बड़ा आसान होता है हंड्रेड लेना। एक न्यू ट्रायंगल ले ली और न्यू ट्रायंगल की जो इसने साफ लिखा है कि भाई 20% इंक्रीज हुआ है, तो इंक्रीज होने के बाद ये 120 सेंटीमीटर हो जाएगी, ये 120 हो जाएगी, ये 120 हो जाएगी, ठीक है। अब मैंने इक्विलेटरल इसलिए लिया कि आपको पकड़ में आ जाएगा मैं करने क्या लाऊं। चेंज परसेंटेज का ये फार्मूला होता है, एग्री। तो इसमें सबसे पहले डिफरेंस निकालते हैं, एग्री। डिफरेंस किसका, एरिया का डिफरेंस निकालते हैं, तो वो तो निकाला नहीं। तो एरिया ऑफ इसका एरिया कितना हो जाएगा, root three by four side का स्क्वायर, यानी कि हंड्रेड का स्क्वायर, बिल्कुल ठीक है। इसका एरिया अगर आप नोट करोगे तो कितना हो जाएगा, root three by four side का स्क्वायर, यानी कि वन ट्वेंटी का स्क्वायर, एग्री। अब मुझे इन दोनों एरिया में से डिफरेंस निकालूंगा, एग्री। डिफरेंस कैसे निकालते हैं, न्यू वाले में से ना, न्यू वाला जो एरिया है ना और ओल्ड वाले एरिया को माइनस करता हूं। तो जैसे मैंने माइनस करा तो इस केस में देखिए न्यू वाले एरिया में मैं लिख देता हूं पहले, ये हो जाएगा root three by four one twenty का स्क्वायर माइनस में रूट थ्री बाई फोर और हंड्रेड का स्क्वायर। इसमें रूट थ्री बाई फोर है ना वो कॉमन ले लेता हूं, रूट थ्री बाई फोर मैंने कॉमन ले लिया, वन ट्वेंटी का स्क्वायर हो जाएगा one four four double zero और ये हो जाएगा टेन थाउजेंड। जिसको सिंप्लीफाई किया तो ये आएगा रूट थ्री बाई फोर और ये मल्टीप्लाई बाय आएगा फोर्टी फोर हंड्रेड।
अब इस क्वेश्चन में ये जो चेंज परसेंटेज का फार्मूला है ना, इसमें वैल्यू पुट करते हैं। डिफरेंस की जगह पे ये लिख देता हूँ, बिल्कुल लीजिए रूट थ्री बाई फोर और डिफरेंस की जगह पे ये लिखा मैंने। ओरिजिनल वैल्यू होता है पुराने वाला, तो पुराने वाला तो ये वैल्यू है, यानी कि रूट थ्री बाई फोर और साइड का स्क्वायर करा तो यहाँ पे आया ten thousand, multiply by hundred. ये तो है लॉन्ग मेथड। इस लॉन्ग मेथड को सोल्व करते हैं तो रूट थ्री बाई फोर से ये कैंसिल हो गया, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गए, ये दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गए। इस केस में आंसर आया 44%। देखिए ये तो था लॉन्ग मेथड जो मैंने नंबर एक लेके ट्राई करा है। अब बोलो सर आप तो दो सेकंड वाला ट्रिक बताओ ना जो कह रहे थे, बिल्कुल लीजिए। ये वो ट्रिक है जिसका मैं इतना महिमा मंडित कर रहा हूँ, जिसका मैं इतना एडवोकेट कर रहा हूँ। सर कैसे काम करेगा? देखिए चेंज परसेंटेज में ए और बी है। ए है भाई ट्रायंगल कोई भी हो ना, अगर ए की दे रखा है ट्वेंटी परसेंट तो यहाँ पे ए की वैल्यू ट्वेंटी हो जाएगी, बी की वैल्यू, बी भी सेम पैरामीटर है ट्वेंटी हो जाएगी, यहाँ पे हो जाएगा ए की वैल्यू ट्वेंटी और यहाँ पे भी ट्वेंटी और यह होगा नीचे हंड्रेड, दो जीरो से दो जीरो कट गया। तो इन दोनों को मैंने ऐड करा फोर्टी आया, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया फोर आया। आपको नहीं लगता इससे भी जो मेरे वाले ट्रिक से भी आंसर फोर्टी फोर आ रहा है? दोनों के केस में आंसर सेम आया है। ये ट्रिक है, ये बिल्कुल एमसीक्यू में काम करता है। वापिस बताऊँ मैं क्या कर रहा हूँ? चलिए वापिस बताता हूँ, एक क्वेश्चन अलग ले लेता हूँ, ये क्वेश्चन लेके आपको समझाता हूँ। कहता भाई अगर 20 की जगह पे 10 परसेंट हो तो, तो बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे ए की जगह पे ना ये 10 आ जाएगा, बी की जगह पे भी 10 आ जाएगा, और यहाँ पे 10 इंटू टेन करोगे और डिवाइड बाई हंड्रेड करोगे, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गया, इसको सिंप्लीफाई किया 10 और 20 और ये आ गया 1। यानी कि अगर आपका केस 21 परसेंट आता है ना आंसर तो बिल्कुल ठीक है। अब बात होती है सर क्या ये सभी ट्रायंगल में? बिल्कुल सभी में लगेगा, चाहे स्केलिन ट्रायंगल हो, राइट, चाहे इक्विलेटरल ट्रायंगल हो, चाहे आपकी आइसोसेलेस ट्रायंगल हो, इन सब में आपका ये काम करेगा। फिर आप लोग सर सिर्फ ट्रायंगल में काम करेगा? बिल्कुल ऐसा कुछ नहीं है। ये क्वेश्चन ट्रायंगल में जरूरी नहीं है, एरिया के हर एक में काउंट करेगा। चलिए समझाता हूँ, स्क्वायर से शुरू करता हूँ। भाई स्क्वायर में अगर ईच साइड टेन परसेंट बढ़ जाती है तो यहाँ के केस में ये 10 प्लस में 10 प्लस में 10 इंटू टेन, स्क्वायर के केस में भी यही फार्मूला काम करेगा, यानी कि 20 प्लस में 1, ये भी 21 परसेंट आंसर आएगा, क्योंकि स्क्वायर की साइड बराबर है।
आप बोलो सर चलो स्केयर तो आपने बता दिया, फिर अगर स्केयर की जगह पे आपको सर्कल मिल जाए तो भाई हमें रेडियस दे रखी। देखिए रेड पहले तो आपको बताऊँ एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। लेकिन अगर रेडियस को इंक्रीज कर देते हैं टेन परसेंट से और आपसे कोई पूछे भाई by what percent new area will increase, लो भैया यहाँ पे पुट कर दीजिए टेन, इस केस में भी टेन पुट करा, टेन प्लस में टेन इंटू टेन और इसको सिंप्लीफाई किया तो बिल्कुल इस केस में भी आंसर ट्वेंटी वन परसेंट आएगा। आप लॉन्ग मेथड से करके क्रॉस वेरीफाई कर सकते हो कि मैं बात सही कह रहा हूं या गलत कह रहा हूं। बात बनी। अब मैंने सर्कल की भी आपकी हेल्प कर दी, लेकिन क्वेश्चन आता है सर सर्कल तो ठीक है, अगर रेक्टेंगल हो तो भाई रेक्टेंगल देख लेते हैं। रेक्टेंगल में कहता है कि लेंथ है ना उसको टेन परसेंट बढ़ाया, देखिए चेंज कर रहा है, और ब्रेड्थ को ट्वेंटी परसेंट करा, तो कहता है भाई अब बताओ बाई what percent. इस केस में ये जो ए है ना ये टेन परसेंट हो जाएगा लेंथ का, और बी है वो ट्वेंटी परसेंट, और दोनों प्लस के होंगे क्योंकि इंक्रीज इंक्रीज वर्ड है। अगर यहाँ डिक्रीज लिखा तो मैं माइनस करता हूं, डिक्रीज वाला भी एक ले लेते हैं। पहले ये समझाता हूं कितना होगा, बिल्कुल शॉर्टकट तरीके से देखिए, टेन प्लस में ट्वेंटी प्लस में यहाँ पे ये टेन आ गया, ये ट्वेंटी आ गया, डिवाइड बाई हंड्रेड, ये दो जीरो से दो जीरो कैंसिल करा, इनको ऐड करा थर्टी प्लस में टू। आप बेशक लॉन्ग मेथड से करके देख लीजिए, थर्टी टू परसेंट है ना वो आंसर आएगा। अब आप ये बोलोगे सर आपने डिक्रीज की बात करी नहीं, सारे इंक्रीज कर रहे हो, तो एक क्वेश्चन डिक्रीज का ले लेता हूं। देखिए मैंने जानबूझ के यहां पे लिखा है भाई, इंक्रीज करी है टेन परसेंट और डिक्रीज करी है ट्वेंटी परसेंट। अब by what area new एक काम करिए, जो ए है ना लेंथ वाला, ये इंक्रीज का मतलब प्लस का टेन, और ब्रेड्थ जो डिक्रीज है ना ये बी ले लिया मैंने माइनस का ट्वेंटी। माइनस इसलिए लिया है मैंने क्योंकि डिक्रीज वर्ड मेंशन है। अगर आपको डिक्रीज लिखा आ जाए तो समझ में आ जाना चाहिए आपको माइनस लेना है। चलिए सिंप्लीफाई करते हैं। इसकी जगह पे प्लस का टेन आया, यहाँ पे माइनस का ट्वेंटी आएगा, आपने नोट करा। फिर यहाँ पे आ जाओ, ए है वो टेन आया, फिर यहाँ पे माइनस का ट्वेंटी आया। जहां जहां पे बी है ना वो माइनस का ट्वेंटी मैं लिखूंगा। सोल्व करते हैं, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गए, तो यहाँ पे टेन माइनस ट्वेंटी और इसको सिंप्लीफाई करने पर भी माइनस टू बना है। अब ये बना टेन माइनस में ट्वेंटी टू, यानी कि माइनस का ट्वेल्व आया ना। माइनस ट्वेल्व परसेंट का मतलब है ट्वेल्व परसेंट डिक्रीज। देखिए वर्ड यहां पे डिक्रीज आएगा। इसने पूछा था क्या परसेंट से चेंज होगा, डिक्रीज क्यों लिखा मैंने? डिक्रीज इसलिए लिया कि आंसर में माइनस आया है, अगर ये आंसर में प्लस आता तो इंक्रीज आता। बात बनी। होप सो आपको क्लियर हुआ होगा, वीडियो पसंद आया होगा। Thank you very much.